Hello everyone, welcome to Elitesgrid. I hope कि आपकी प्रिपरेशन सही चल रही होगी और ऑलमोस्ट नवंबर आ गया है और जो भी 25, 26 डेज बाकी हैं ये शायद आपकी प्रिपरेशन के सबसे इंपॉर्टेंट डेज होंगे, है ना। मेजर जो भी आपने कंप्लीट किया होता है अभी तक, जितने भी मॉक दिए होते हैं उन्हें कंसोलिडेट करने का एक अच्छा टाइम होता है और न्यू मॉक्स दे के थोड़ी और न्यू लर्निंग एड ऑन करने का पर्टिकुलर टाइम होता है आपके पास, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट मंथ है जहां पे आपको रिवीजन, मॉक्स और ऑफिस से कई बच्चे ऑफ लेंगे तो कई चीजों पे आपको एक साथ फोकस करना होता है। इसीलिए कि आपको अलग से खुद से ना सोचना पड़े कि आपको क्या, कितने मॉक, कितने सेक्शनल एंड ऑल देने, इसीलिए मैंने कंप्लीट पूरा एक बना दिया आपको। फर्स्ट नवंबर से लेके 26 नवंबर तक की आपकी जर्नी कैसी होनी चाहिए, कितने मॉक्स आपको देने चाहिए, आप ओवरडू ना करो मॉक्स जबरदस्ती। कई बच्चे क्या होते हैं कि NOVEMBER MONTH है, मॉक कैट आने वाला है, चलो एक दिन में दो मॉक दे देता हूं, तीन मॉक दे देता हूं, उससे नहीं होगा। सिर्फ नंबर ऑफ मॉक्स बढ़ाते रहने से नहीं होता जब तक you are not doing a proper analysis of that. तो उसका प्रॉपर एनालिसिस का भी आपके पास टाइम होना चाहिए। जो मैं भी शेड्यूल दे रहा हूं वो भी थोड़ा सा मे बी हेक्टिक हो, तो उसमें से भी आप एक दो मॉक कम कर सकते हो अपनी अपनी स्ट्रेंथ अपनी वीकनेस के अकॉर्डिंग, लेकिन स्टिल आपको जितना जो मैं शेड्यूल दे रहा हूं रिग्रेस वे में फॉलो करना चाहिए और हम लोगों को इसी अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करनी चाहिए। So this schedule is for easy student, but जितने नॉन ईजी स्टूडेंट है उनमें भी, उनके लिए भी मैं ये अपडेट कर दे रहा हूं, तो वो एक आइडिया लग जाएगा आपको कि कितने मॉक्स आपको देने चाहिए इस पर्टिकुलर मंथ में और किस किस तरह से आपको अपनी प्रिपरेशन प्रोसीड करनी चाहिए। परफेक्ट। तो देखो क्या है जो शेड्यूल है हम लोगों का, जैसे फर्स्ट नवंबर को पहला फुल लेंथ मॉक बेसिकली तुम्हें देना है। पहला क्या जो हम लोग पहले दे चुके वो अलग हो गए, अब जो मतलब फर्स्ट नवंबर से बेसिकली तो एक पहला देना है that will be CL countdown 10। अब जिसके पास जो भी नॉन ईजी स्टूडेंट है, लेट करो आपके पास सीएल की टेस्ट सीरीज नहीं है, तो you can take any other mock, है ना, उसके, उसकी जगह कोई और दूसरा मॉक ले सकते हो। फिर सेकंड नवंबर को that will be an off day. Off day मैंने इसलिए दिया है कि आप थोड़ा सा एक बार जो आपने सीएल काउंटडाउन 10 या आपने पीछे के जो मॉक्स दिए, एक बार थोड़ा सा आप, मतलब अभी एनमैट खत्म हुआ है, आपको पता है कि जो मैंने स्पेशली जितने भी इजी स्टूडेंट है मैक्सिमम उनको मैं एनमैट पहले ही दिला देता हूं कैट के, क्योंकि होता क्या है कि अगर पहला एग्जाम आपका कैट हो ना और आप जब जाते हो एग्जाम कंडीशन में तो आपको एकदम नया लगता है, मॉक्स और कैट का एक्सपीरियंस वहां जाके देना, वो एक्सपीरियंस थोड़ा डिफरेंट होता है। इसीलिए मैं एनमैट थोड़ा सा पहले दिला देता हूं कि आपको एक बार वहां का एक्सपोजर मिल जाए तो बेटर रहता है। और काफी बच्चों ने दिया है, they know कि वहां एक्सपीरियंस अलग है उनका। अब जब वो लोग कैट में जाएंगे तो they will feel relax, bit relax कि हाँ चलो एक बार मैंने प्रेशर देख लिया, अब मैं इसको मैनेज कर सकता हूं, ठीक है ना। तो सेकेंड नवंबर एक बार थोड़ा सा मैं चाहता हूं कि हैंगओवर थोड़ा सा उसका उतर जाए एनमैट का, ठीक है, उसके बाद हम लोग बेटर वे में प्रोसीड कर पाए। अब आता है थर्ड नवंबर।
थर्ड नवंबर को आपको LRDI का सेक्शनल वन देना है। जैसे मैंने बताया था आपको कि LRDI के we will start regular LRDI sectional, और जिनका मैं डिस्कशन भी करूंगा उसी दिन या नेक्स्ट दिन, वो मैं पूरा बना के आपको जैसे मैंने कहा था, अब मैं वही आपके लिए पूरा पूरा मैं अपडेट कर रहा हूं किस तरह से आपको, आपको एक LRDI का सेक्शनल देना है। जो नॉन ईजी स्टूडेंट है वो अपना जो भी टेस्ट सीरीज बाई करी उसके अकॉर्डिंग, जो ईजी स्टूडेंट है उनके लिए ऐसा है कि मैं कुछ, कुछ LRDI के सेक्शनल में ईजी के अपडेट करूंगा अलग से, वो मैं बताऊंगा। कुछ LRDI के सेक्शनल IMS proctored का नंबर बताऊंगा मैं, जो अच्छे हैं, जो मुझे पता है कि ये वाला अच्छा बना हुआ है उसका नंबर, तो वो प्रॉपर आपको बना के दिया जाएगा हर वीक का। तो LRDI sectional one, लेकिन देना आपको LRDI sectional ही है उस दिन पे, हंड्रेड परसेंट है। वो ईजी का होगा, नॉन ईजी का होगा, वो आपका एक अलग से वीकली जो शेड्यूल आता है उस शेड्यूल में आ जाएगा आपके, ठीक है। मेनली मैं शुरुआत के तीनों सेक्शनल LRDI के ईजी के बनाऊंगा और चार के चार सेट जो होंगे टफ लेवल के दूंगा, जिससे कि आपको थोड़ा सा एक्सपोजर बेटर मिले और आपको पता चले किस तरह से हैंडल करना है। इनकेस अगर वर्स्ट केस में चार के चार सेट टफ आ जाते हैं तो उसमें कैसे आपको हैंडल करना है, ठीक है। अब LRDI का सेक्शनल वन, जब आप सेक्शनल वन दोगे यहां पर, तो हर सेक्शनल के नेक्स्ट दिन पे उसका डिस्कशन भी होगा। हर सेक्शनल जब आप दोगे LRDI का, उसके नेक्स्ट डे पे उसका डिस्कशन होगा, कुछ सेक्शनल का उसी दिन पे डिस्कशन होगा। तो वो मैं आपको पहले से ही मतलब अपडेट पहले से ही दे दूंगा LRDI का सेक्शनल, कि आप सुबह से लेकर रात तक कर लो, फिर रात को बारह बजे सवा बारह बजे वो डिस्कशन का वो प्रॉपर आपको वीकली शेड्यूल मिलेगा, उसमें आपका अपडेटेड रहेगा। तो हर हर जो सेक्शनल आप ये मानो कि हर जो सेक्शनल आपको मिल रहा है उसके नेक्स्ट दिन पे उसका डिस्कशन होगा। और डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट है LRDI sectional के, because किस तरह से तुम्हें अप्रोच करना है, कैसे माइंड सेटअप से आपको सॉल्विंग करनी चाहिए, कहां पे you should use options, वो सब चीजों का एक बार मैं एक्सपोजर दूंगा, अलग अलग वेराइटी एंड ऑल पे एक्सपोजर दूंगा। प्लस थर्ड नवंबर को जो मैंने जैसे पहले भी अपडेट किया था, आपके वीकली शेड्यूल में भी ये चीज आएगी कि जितने भी आपने मॉक दिए सीएल, IMS, EG के, उनका मैं एक बार प्रॉपर अच्छे सेट लाके उनका थर्ड और फोर्थ नवंबर को, third November, third November and fourth November उनका डिस्कशन करूंगा, थर्ड और फोर्थ नवंबर को, ठीक है, थर्ड और फोर्थ नवंबर को उनका भी डिस्कशन होगा। फोर्थ नवंबर को, ये जो फोर्थ नवंबर है, इस फोर्थ नवंबर में इसके साथ साथ आपका जो मैंने कहा LRDI sectional वन, उसका भी डिस्कशन होगा, LRDI sectional one का उसी में एड ऑन करके, ठीक है, वो आपके वीकली शेड्यूल में आ जाएगा। फिर संडे को आपको सीएल काउंटडाउन, सैटरडे को आपको सीएल काउंटडाउन फाइव देना है, और बीच में जो क्लास में जो आपने सीएल टेन दिया होगा, सीएल फाइव दोगे, वो मॉक्स का डिस्कशन का शेड्यूल आता जाएगा आपका। जितने भी मैक्सिमम मॉक्स हो जाएंगे वो लाइव में हम लोग ट्राई करेंगे ही डिस्कशन का, ठीक है ना। जो ना भी अगर शेड्यूल के अकॉर्डिंग की पूरा टाइमली टाइम ना मिल पाया और एक आध डिस्कशन नहीं हुआ, तो आपको एनालिसिस का मैं बना के दूंगा उसमें कि इस, इस दिन आपको एनालिसिस करना है, ठीक है। संडे को ईजी मॉक एट और LRDI sectional three.
ये आपको करना है। और इस संडे को, यही संडे सिक्स्थ वाले को, इस संडे को हम लोग सुबह 12 बजे 12 पीएम पे लगेंगे, रात 10 एएम तक। 10 आवर का आपका सेशन होगा। इस 10 आवर में हम लोग CAT 2021 से CAT 2017 तक के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको एक बार गो थ्रू करेंगे, उनका डिस्कशन करेंगे, किस तरह से अप्रोच करने चाहिए थे। Maximum question we will discuss, maximum to maximum discussion हो जाएंगे, क्योंकि काफी क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी असाइनमेंट में डिस्कशन कर चुके हैं, तो वो जल्दी वे में हो जाएंगे। बाकी जो नहीं भी ऐड ऑन हुए होंगे वो भी पूरे डिस्कशन हो जाएंगे, जो रह जाएंगे वो आगे साथ साथ हम लोग कवर करते रहेंगे। मैक्सिमम we will try कि यहीं निपटा दें हम लोग। फिर मंडे को फिर से तुम्हें LRDI का सेक्शनल 4 देना है। जैसे मैंने कहा हर दिन या अल्टरनेट डे पे एक एक LRDI का आपको सेक्शनल देना है। तो ये हम लोगों का फर्स्ट नवंबर से लेके सेवेंथ नवंबर तक का ये 7 डेज का शेड्यूल रहेगा। अभी आपने 7 डेज में आपने ये देखा कि मैंने कोई भी QA और VA नहीं ऐड किया है, QA और VA add नहीं किया है। QA और VA ना ऐड करने का रीजन ये है कि QA और VA already आपने जो भी आप जो आप ये 3 फुल लेंथ मॉक यहां पे दे रहे हो, एक CL countdown 10 दे रहे हो, CL countdown 5 दे रहे हो, EG mock 8 दे रहे हो, इन तीन में 3 आपके QA 3 VA already हो गए हैं, ठीक है। अभी आगे क्योंकि बहुत VA के मॉक्स होते नहीं है अवेलेबिलिटी, अभी आगे आपको नेक्स्ट वीक के शेड्यूल में, इसी नेक्स्ट वीक के शेड्यूल में आपको दिखेगा कि VA के इलेवेंथ से लेके ट्वेंटी फोर्थ तक हर दिन एक सेक्शनल का मैंने बनाया है। जब आप कॉन्टिन्यूटी करोगे तो you will see improvement की VA में आप एक अच्छा जब मॉक CAT देने जाओगे तो you will see कि आप एक अच्छी पोजीशन पे हो जो अभी तक थे, जब आप daily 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 VA का एक सेक्शनल दोगे। आगे के शेड्यूल पे मूव करते हैं। जब नाइन्थ नवंबर आएगा तो LRDI sectional 5, टेंथ नवंबर को प्राइम CAT 13, ये तुम्हारा फोर्थ फुल लेंथ मॉक होगा। फिर इलेवेंथ को LRDI sectional 6, ठीक है। यहां से from here daily 1 VA sectional before then do analysis of all VA sectional. मतलब इसका ये है from here daily 1 VA sectional और बिफोर that मतलब इससे पहले टेंथ नवंबर तक जितने भी तुमने VA के मॉक्स और सेक्शनल दिए हैं उनका एनालिसिस करो। देखो क्या है, सिर्फ क्या हो रहा है कि VA में बच्चे क्या करते हैं कि देते जाते देते जाते और क्वांट में तो रिवीजन कर लेते हैं, LRDI में भी सेट कर, लेकिन VA के मॉक का रिवीजन नहीं करते हैं। तुम्हारा 10 दिन तक ये मोटो होना चाहिए, फर्स्ट नवंबर से लेके टेंथ नवंबर तक जितने भी तुमने VA के सेक्शनल या मॉक दिए हर एक आरसी पे नजर डालो फिर से, हर एक आरसी के ऑप्शंस पे नजर डालो और देखो कि किस तरह के ऑप्शंस चूज किए जा रहे हैं और कहां-कहां तुम्हारी ऑप्शन चूज करने में थोड़ी थॉट प्रोसेस गलत हो रही है। दस दिन का तुम्हारे लिए वीए में यही काम होना चाहिए। एक भी नया चीज तुम्हें और एड ऑन नहीं करनी चाहिए अपने वीए के लिए यहां तक जबरदस्ती। दस दिन तुम्हारा काम सिर्फ वीए के लिए इतना होना चाहिए कि जितने, क्योंकि देखो सिर्फ मॉक देने से इंप्रूवमेंट नहीं होता, वरना हर बच्चा जो पचास मॉक देता उसका कैट में स्कोर आ रहा होता। इससे नहीं होता इंप्रूवमेंट। इंप्रूवमेंट तुम्हारे एनालिसिस पार्ट से मेनली होता है। तुम्हें एनालिसिस, ऐसा नहीं कि मॉक दोगे नहीं, देने से इंप्रूवमेंट ही नहीं होगा, लेकिन एनालिसिस इज इक्वली इंपॉर्टेंट। और अगर पास चीजों को कंपाइल नहीं करोगे तब तक चीजें खराब ही होती चली जाएंगी। तो तुम्हें यह करना है कि जितने भी तुमने वीए के मॉक और सेक्शनल दिए हैं उनको इन दस दिन में फर्स्ट नवंबर से लेके टेंथ नवंबर तक तुम्हारा स्ट्रिक्ट तुम्हारे लिए ये काम है कि तुम्हें फर्स्ट नवंबर से टेंथ नवंबर तक सारे मॉक वीए के मॉक और सेक्शनल का एनालिसिस करना है। एक एक पीजे, एक एक आरसी तुम्हें फिर से देखना है कि किस तरह के ऑप्शन मैं पिक कर रहा था, किस तरह के ऑप्शन मेरे ज्यादा गलत हो रहे, कहां मेरी थॉट प्रोसेस रेगुलर गलत हो रही है, उस थॉट प्रोसेस को थोड़ा चेंज करना है। फिर इलेवेंथ से मैं डेली एक वीए का सेक्शनल तुम्हें बताऊंगा, या तो वो सिमकैट के प्रॉक्टर्ड में होंगे या मैं ऐड करूंगा तुम्हारे लिए ईजी के, और तुम्हें एक सेक्शनल देना है। यही चीज जो नॉन ईजी स्टूडेंट होगी अलग वे में अपना सॉल्विंग कर सकते हो। तुम्हारा भी काम यही होना चाहिए कि दस दिन ये एनालिसिस करो पूरा अपना, ठीक है। फिर हम लोग बात करते हैं सैटरडे को प्राइम कैट फोर्टीन, फोर्टीन देना, फिर संडे को LRDI का सेक्शनल सेवन। यहां पर जो ये यहां तक संडे तक, इसके बीच में तुमने जितने भी न्यू मॉक दिए होंगे, जैसे तीन इधर दिए हैं फुल लेंथ मॉक, चार और पांच, पांच, ये पांच फुल लेंथ मॉक तुम दे चुके हो ट्वेल्व नंबर तक। अगर तुमने देखा हो, पहला CL countdown ten, CL countdown five, EG mock eight, prime CAT fourteen, prime CAT thirteen, ये पांच और मॉक तुम यहां तक दे चुके हो थर्टींथ नवंबर तक, थर्टीन नवंबर तक। इस थर्टीन नवंबर तक हमारा मोटो ये रहेगा कि इन पांच मॉक का तुम्हारा डिस्कशन भी हो जाए। थर्टीन नवंबर तक जब भी बीच में, बीच बीच में जो जो जब आपका वीकली शेड्यूल आएगा उस वीकली शेड्यूल में इनका मॉक का डिस्कशन भी एड ऑन में होगा। लेकिन उस डिस्कशन को LRDI स्पेसिफिक रखेंगे, क्यूए तो ऑब्वियस है होगा ही होगा डिस्कशन, ठीक है ना, लेकिन ये भी रखेंगे कि LRDI का भी मैं भी डिस्कशन करूं, गौरव सर भी डिस्कशन करें, और जितना ज्यादा एनालिसिस उसका और, और एनालिसिस पार्ट पे उसके फोकस करा सके उतना फोकस कराने का ट्राई करेंगे। बाकी वीए का एड ऑन, जैसे मैंने कहा कि वीए का सर भी प्लान कर रहे हैं कि डेली आधा घंटा एक घंटे का सेशन लेके इन मॉक का डिस्कशन, दो आरसी एक आरसी डिस्कशन करते रहे प्रॉपर वे में, ठीक है। फिर फोर्टीन नवंबर को तुम्हारा ईजी मॉक टेन, ये तुम्हारा तीन तुमने वो दिए थे थ्री सिक्स और ये सेवेंथ फुल लेंथ मॉक हो गया। यहां तक तुम सेवन फुल लेंथ मॉक दे चुके हो। यहां तक तुम फोर्टीन्थ नवंबर तक सेवन फुल लेंथ मॉक नवंबर में दे चुके हो फुल लेंथ मॉक।
इससे ज्यादा मत बढ़ाना इन 14 डेज में। इसके साथ हम लोगों को LRDI के सेक्शनल करने हैं, LRDI के सेक्शनल उसके साथ करने हैं एड ऑन पे। इसके साथ हमें VA का VA sectional करने हैं, VA sectional. अभी मैं QA sectional के लिए भी बताऊंगा, QA sectional add on में। अब देखो, जब फिफ्टींथ नवंबर आएगा, जैसे मैंने सारे बच्चों से कहा है कि फिफ्टींथ नवंबर से आपको ऑफ लेना है, इस फोर्टींथ नवंबर के बीच में ये जो संडे होगा, जब तुम्हें LRDI thirteen नवंबर वाला संडे, थर्टींथ नवंबर, इस संडे को भी तुम्हारा फुल डे सेशन चलेगा, फुल डे सेशन। इस फुल डे सेशन में तुमने जितने भी मॉक दिए होंगे उनके सबके क्वांट को मैं क्वेश्चंस को रिवाइज कराऊंगा, जितने भी तुमने मॉक दिए, जो भी हम लोगों ने शेड्यूल पहले C L, I M S, E G, L और जितने भी मॉक तुमने दिए उनके सारे के QA थर्टीन नवंबर को हम लोग पूरे रिवीजन करेंगे, जितना कंसोलिडेशन। मतलब हमारा ये मोटो रहेगा कि फोर्टीन्थ नवंबर तक तुमने जितने भी फोर्टीन नवंबर तक तुमने जितने भी VA दिए हैं वो तुम्हें कंसोलिडेट करने हैं पूरे। थर्टीन नवंबर, फोर्टीन नवंबर तक मैं तुम्हें पूरे VA QA consolidate करा दूंगा, जितने भी तुमने QA दिए हुए वो पूरे कंसोलिडेट हो जाएंगे। पास्ट ईयर के जितने भी CAT के पेपर है 17 से 21 वो कंसोलिडेट हो जाएंगे। गौरव जो होगा वो CAT 2017 से 21 तक है वो यूट्यूब पे LRDI के डालेगा, वो कंसोलिडेट हो जाएंगे। VA के तुम्हें सेक्शनल जो है तुम्हें वो VA के तुमने पास्ट ईयर के दे ही चुके हैं, शाहजार ने उस दिन भी तुम्हें बताया था देने के लिए, वो तुम दे चुके होगे, वो कंसोलिडेट करोगे। उसके साथ साथ तुम्हारा काम यह है कि अगर इसके अलावा तुम्हें फर्स्ट से फोर्टीन नवंबर तक तुम्हें टाइम मिलता है तो जितने भी तुमने, क्योंकि मैं जैसे मैंने कहा कि थर्ड और फोर्थ नवंबर को, ये रहा थर्ड और फोर्थ नवंबर, इसमें मैं LRDI के मैक्स काफी सेट डिस्कशन करने वाला हूं जो तुम पहले मॉक दे चुके हो उनमें से, कि किस तरह से सेम रिपीटेशन होता है, किस तरह से पास्ट ईयर CAT के क्वेश्चन इस तरह से बनते हैं, वो चीजों पर हम लोगों का थर्ड और फोर्थ नवंबर को फोकस रहेगा। तो तुम्हारा मोटो ये होना चाहिए कि तुम जब फोर्टीन फिफ्टीन आए, तुमने जितने अभी तक LRDI के दिए उनको एक बार गो थ्रू कर लो, उसके साथ साथ 14 तक जब मैं तो डिस्कशन करूंगा उसके साथ साथ जो रह भी जाएं उनको तुम एक बार गो थ्रू कर लो। फोर्टीन्थ तक हमारा ये कंसोलिडेशन का काम खत्म हो जाना चाहिए कि जब मैंने तुमसे बोला है कि 15 से तुम्हें ऑफिस से ऑफ लेना है तो वो फिफ्टींथ से हम लोग एक अलग तरह से और प्रोसीड कर पाए। तब तक तुम्हारा कंसोलिडेशन हो चुका होगा। अच्छा, QA में मैंने दो चीजें जो तुम्हारे CAT के पास दिया और इससे काफी रिवीजन हो चुका होगा उस चीजों पे। LRDI 7 मॉक तब तक हम लोग दे चुके होंगे, सेक्शनल का 7 मॉक का मैं डिस्कशन करा चुका हूं, तो काफी चीजें कंसोल मैं तुम्हारी इंप्रूव करा दूंगा LRDI section में। काफी चीजें तुम्हें समझ में आएंगी कि कैसे अप्रोच करना है, किस तरह से चीजें वर्क करनी है। फिर, फिर हम लोग इसके बाद कैसे प्रोसीड करेंगे 15 नवंबर से। फिफ्टींथ नवंबर से तुम्हें यहां से यहां तक ट्वेंटी थर्ड नवंबर तक, यहां तक तुम्हारा काम, पहले तुम जैसे CL countdown 13 दोगे, CL countdown 14, EG mock 11, sim CAT 13, CL countdown 15, sim CAT 14, prime CAT 15 and sim CAT 15। 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 mock तुम्हें यहां पर देने हैं, 8 मॉक, ठीक है। इन मॉक का मैंने एक तुम्हें ये देखो लिखा हुआ है पूरा कि कौन कौन से मॉक देने, लेकिन फिर भी ये वीक ऐसा होना चाहिए क्योंकि कई सीएल के मॉक देखोगे या किसी भी कोई भी टेस्ट सीरीज, चाहे कोई भी टेस्ट सीरीज हो, ईजी की हो या सीएल की हो या एमएस की, कोई कई कई बार पेपर को थोड़ा सा टफ अननेसेसरी बना दिया जाता है जो कैट का लेवल नहीं होता, चाहे एम कैट बच्चे दे रहे थे नो ऑल्सो कि अननेसेसरी कई क्वेश्चंस जो कैट से लिंक नहीं उस तरह के भी डाल दिए जाते हैं। कई बार हम लोग खुद कभी कभी डाल देते हैं, तो उस चीजों उस तरह के मॉक्स को मैं नहीं दिलाना चाहता। तो हर मॉक से पहले मैं रिव्यू जरूर करूंगा। अगर मुझे लगा कि नहीं ये मॉक तुम्हें नहीं देना चाहिए, ठीक है ना, हर मॉक से पहले मैं रिव्यू जरूर करूंगा। और अगर मुझे लगा कि ये मॉक तुम्हें नहीं देना चाहिए अभी, तभी मैंने उनकी वो लाइव डेट में नहीं दिया है, जब लाइव खत्म हो जाए उसके बाद इनकी डेट दी है। मैं रिव्यू करूंगा, अगर मुझे लगेगा कि नहीं यार ये मॉक अननेसेसरी है, इस पर इसका नहीं होना चाहिए, तो मैं थोड़ा सा रिव्यू करके नेक्स्ट मॉक की तरफ प्रोसीड करा दूंगा। मैं कहूंगा कि इसकी जगह मैं खुद से एक मॉक बना के दे दे रहा हूं, तो उस पर हम लोग प्रोसीड करेंगे, ठीक है। तो यही हमारा मोटो रहेगा। अदरवाइज इन मतलब मैंने मोटो वो तुम्हें बता दिया कि 8 मॉक हमारा 15 नवंबर से 25 26 तक होना चाहिए यहां तक। अब यहां पर देखो बीच में मैंने क्या दिया है, LRDI के sectional, LRDI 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 sectional. इसके साथ साथ इन सब के साथ एक एक QA का सेक्शनल चलेगा, एक एक QA का सेक्शनल चलेगा इसके साथ साथ, वो भी फिफ्टींथ से लेके फिफ्टींथ से लेके ट्वेंटी फर्स्ट तक एक एक QA का सेक्शनल चलेगा। और वीए का तो तुम्हें देना ही देना है, एक एक QA का सेक्शनल चलेगा। जो बच्चे के पास टाइम की अवेलेबिलिटी ना हो, मान लो ऑफिस है, बिल्कुल ही टाइम नहीं बच रहा, तो वो अपने अपने अकॉर्डिंग एक आध मॉक इधर उधर से सेक्शनल एंड ऑल कम कर सकते हैं। लेकिन LRDI के देना मस्ट है, LRDI के जरूर देना। QA का एक आध ऊपर नीचे कर दोगे तो कोई इशू नहीं है, 3 कम दे दोगे, 4 कम दे दोगे, it will not make any difference. लेकिन अगर दे पाओ, हर दिन दे पाओ तो बेटर है, क्योंकि देखो 2 घंटे का फुल लेंथ मॉक, एक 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 सेक्शनल, 5 घंटे ये हो गए। उसके बाद जो सेक्शनल होगा उनका मैं एनालिसिस तुम्हें कराऊंगा ही, LRDI और QA का, तो तुम्हें खुद से एनालिसिस की नहीं, जो फुल लेंथ मॉक होगा उसका भी एनालिसिस कराया जाएगा, तो खुद से उतना ज्यादा तुम्हें टाइम नहीं देना पड़ेगा और we will make sure कि तुम्हारा एनालिसिस हो जाए पूरा, ठीक है। अब देखो अगर तुम्हें लगे कि किसी पॉइंट पे नहीं यार मैं एक मॉक मेरे पास ऑफिस के बाद उतना टाइम नहीं है, वैसे तो मैंने 15 नवंबर से बोल चुका हूं कि मैं ऑफिस ऑफ लेने का ट्राई करना, लेकिन फिर भी अगर ऑफिस का ऑफ नहीं ले पाए हो मान लो, तो तुम्हें ये करना है कि एक आध अपना क्वांट सेक्शनल LRDI सेक्शनल कम कर देना। फुल लेंथ मॉक तुम्हें देते रहना चाहिए, फुल लेंथ मॉक तुम्हें नहीं काटना है, है ना। एक आध LRDI सेक्शनल या क्वांट सेक्शनल कम कर देना। मैं क्वांट सेक्शनल कम ही दूंगा, बहुत ज्यादा क्वांट सेक्शनल पे हमारा फोकस नहीं रहेगा, LRDI मेनली सेक्शनल पे हमारा फोकस रहेगा। वहां पे थोड़ा सा चीजें, क्योंकि माइंड सेटअप एंड तक LRDI और VA में चलते रहना चाहिए। QA क्या है कि QA के सेक्शनल 8 बोल रहा हूं मैं, 5 से 6 पे मेरा टारगेट रहेगा। मैं उस समय देखूंगा, रिव्यू करूंगा एक बार चीजें किस तरह से चल रही है, कितना टाइम मिल रहा है, और मैं फुल लेंथ मॉक और LRDI VA सेक्शनल पे चीजें घुमाने का ट्राई करूंगा ज्यादा से ज्यादा। QA सेक्शनल लिमिटेड रखने का ट्राई करूंगा और LRDI और VA सेक्शनल पे ही फोकस रखेंगे जितना ज्यादा हो सकेगा। फिर तुम देखोगे यहां पे हम लोगों ने ये ट्वेंटी सेकेंड और ट्वेंटी थर्ड रिजर्व डे रखा है। ये क्या है मतलब इसका समझो। इस ट्वेंटी सेकेंड को हम लोग सुबह लगेंगे, सुबह लगे, मान लो सुबह 10 बजे शुरू हुए, 10 से 2 बजे तक जितने तुमने मॉक दिए होंगे उसका फिर से रिवीजन करेंगे, जितने अभी तक तुमने इस NOVEMBER मंथ में दिए होंगे उसका फिर से रिवीजन करेंगे सारे QA क्वेश्चन का। और जैसे मान लो मैंने 3 घंटे रिवीजन किया, फिर तुम्हें 15 मिनट ऑफ दिया, फिर कहा 1 घंटा जाओ LRDI का मॉक लगाओ, फिर LRDI का मॉक दे के आए तुम सेक्शनल, मैं उसका डिस्कशन करूंगा, उसका डिस्कशन किया, फिर जितने QA क्वेश्चन रहेगा उसका डिस्कशन, फिर मैंने कहा जाओ VA का सेक्शन लगा लो, हो गया तुम्हारा दिन खत्म, पूरा रिवीजन हो गया, LRDI सेक्शनल दे लिया, VA सेक्शनल दे लिया बीच में, और तुमने वो कर लिया। जब QA का रिवीजन करा रहे होंगे तो उतना तुम्हारा माइंड पे प्रेशर नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक रिवीजन पर्पस से चीजें पता है, फिर रिवाइज हो रही है। फिर उसके बाद जाओगे LRDI तो फ्रेश एक तरह से दे पाओगे, VA का भी। तो यही, तो ऐसा नहीं है कि LRDI सेक्शन, हर LRDI सेक्शन 15 के बाद ऐसे ही होगा कि कुछ टाइम तुम LRDI तुमने दिया, फिर मैंने कहा चलो दे दिया, अब, अब डिस्कशन करते हैं इसका क्या एक्सपोजर है। फिर तुमने एक फुल लेंथ मॉक के लिए जो तुम्हारा टाइम हुआ मॉक का, उस समय तुमने फुल लेंथ मॉक दे लिया अपना, ये उस पर वर्क करा दिया। सेम फॉर अदर, यहां पे भी ये देखो twenty fifth twenty six day full day revision, पूरा क्वांट का रिवीजन करेंगे, जितनी क्वांट होगी दो सुबह बजे सुबह निकला करेंगे, ट्वेंटी फिफ्थ को सुबह लगेंगे, रात तक पूरी क्वांट रिवाइज कर देंगे, सुबह से रात तक पूरी क्वांट एकदम, असाइनमेंट क्वांट क्वेश्चन वो सब सब चीजें। फिर नेक्स्ट दिन आएंगे, नेक्स्ट दिन रिवीजन पे स्टार्ट करेंगे। इन दोनों दिन में तीन दो घंटे देंगे, जिसमें सिम कैट 15 दिलाऊंगा। अगर सिम कैट 15 इजी बना हुआ, नॉर्मल लेवल का बना हुआ तब, अगर नहीं बना हुआ तब नहीं। जो पेपर नॉर्मल लेवल का होगा उसी को एंड टाइम पे देने का फायदा है, अदरवाइज मैं खुद से मॉक बना के दूंगा और उसको देने का फायदा है। लास्ट टाइम पे कोई ऐसा मॉक नहीं जिसमें अननेसेसरी क्वेश्चन दियो और अननेसेसरी तुम्हारा मोरल डाउन हो, वो पेपर में जाके रिफ्लेक्ट नहीं हो पाता, फिर वो मोरल डाउन ही रहता है पूरे टाइम पे। तो वो, वो 15 नवंबर के बाद जितने भी मॉक होंगे उनको एक एक मॉक में रिव्यू करके ही तुम्हें दूंगा कि ये मॉक इस तरह से, ये मॉक इस तरह से, ये मॉक दो, ये मॉक का उतना नहीं है, ठीक है। जहां मुझे लगेगा ठीक है कुछ क्वेश्चन है कैट लेवल का है, दो क्वेश्चन टफ है, कोई इशू नहीं है, बच्चा दे, ठीक है। ये हमारा ओवरऑल सिनारियो रहेगा।
जहां पर भी जिस भी पॉइंट पे मुझे लगेगा कि छोटी सी चेंज की नीड है तो we will change that, but overall scenario यही रहेगा। और वीकली शेड्यूल तुम्हारा डलता जाएगा, उसमें डिस्कशन किस दिन पे एंड ऑल सो ऑन बीच में। और दूसरी चीज, कुछ टाइम कुछ अब जब नवंबर स्टार्ट हो गया है तो कुछ दिनों के लिए इस चीज के लिए प्रिपेयर करो कि नाइट आउट भी करेंगे। वो उसमें वो जो बच्चे रात की जगह सुबह पढ़ने के हैबिट वाले हैं वो सुबह उसको रिवाइज कर पाएंगे। नाइट में ऐसा करेंगे कि आज मान लो मन हुआ कि चलो आज जितने तुमने अभी तक कोई भी कोई भी क्वांट का टॉपिक उठा लिया, अलजेब्रा अलजेब्रा रिवाइज करते हैं आज पूरी रात बैठ के, या अरिथमेटिक पूरी रिवाइज करते हैं एक बार एक बार पूरा फिर से गो थ्रू करते हैं। तो ये फर्स्ट नवंबर से प्रोसेस पूरा स्टार्ट हो जाएगा। मैंने एक बता दिया, थर्ड नवंबर फोर्थ नवंबर ये क्लासेस, क्लास का शेड्यूल जो होगा वो पूरा बता दिया, और जितनी चीजें हो सकती है हम लोग कवर करने का टाइम। इसमें एक दो मॉक ऊपर नीचे हो जाएंगे तब भी कोई इश्यू नहीं है, लेकिन इससे ज्यादा मत करने की सोचना। मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, चाहे इजी स्टूडेंट हो चाहे नॉन इजी स्टूडेंट हो, ओवर do करोगे विथआउट एनालिसिस तो गलत होंगी चीजें। यहां पर इजी में तो हम लोग का चलो सपोर्ट है, मैं एनालिसिस पे भी पूरी पूरी हेल्प करूंगा। एनालिसिस जो नॉन इजी स्टूडेंट है, अगर आप नहीं खुद से कर पाते उतना तो आप लिमिटेड रखना मॉक, आप मॉक दो तीन और कम कर लेना चाहे, ठीक है। और इजी स्टूडेंट इतने मॉक तो फुल लेंथ तुम्हें देने ही है, सेक्शनल चालीस मिनट का होता है, देने की दिक्कत नहीं, उसका डिस्कशन पे चार सेट में दो सेट अच्छे हैं, उन दो सेट पर हम लोग को मेन फोकस रहेगा कि किस तरह से अप्रोच करना चाहिए था, कैसे तुम्हें देखना चाहिए था, किस तरह से लेंथी क्वेश्चन को डील करना है। तो LRDI हम लोग पूरे वीक, इस पूरे मंथ हम लोगों का मेन फोकस LRDI और वीए पे रहेगा। QA तो है ही, QA हर फुल लेंथ मॉक जो पंद्रह फुल लेंथ मॉक दे रहे हो, रिवीजन QA मेनली क्या है, रिवीजन वाला चीजें कंपाइल करनी है, जितना पास्ट ईयर के क्वेश्चन अभी तक मॉक के क्वेश्चन करें, बूस्टर करा है, मॉक के क्वेश्चन करें, जो रिवीजन है, जो असाइनमेंट है, उनको कंपाइल करना है, उनको किसी तरह से पूरा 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 कंसोलिडेट करना है कि उसमें से कुछ भी छूटे ना, वो चीज पे हम लोगों का मेन फोकस होना चाहिए। QA रिवीजन के लिए ज्यादा है, LRDI VA for more practice, more practice, more exposure की किस तरह से सोचना है, वीए में वीए में किस तरह से अभी पहले एक बार कंपाइल किया, क्या थॉट प्रोसेस अभी तक मुझे डेवलप करनी है, एक से दस तक पूरा रिवीजन किया, ग्यारह से शुरू हुए, एक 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 मॉक दे रहे हो, एक एक सेक्शनल दे रहे हो, वहां से चीजें डील करनी है। इतना करोगे बहुत अच्छा होगा। सत्ताईस तक एंड डे तक लड़ेंगे, सत्ताईस खत्म होगा जिस दिन पेपर दे के आओगे, नेक्स्ट दिन से अपना स्नैप के लिए और आईएफटी के लिए स्टार्ट कर देंगे, स्पेशली स्नैप के लिए शुरुआत में स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। चलो ओवर करते हैं। Thanks and happy learning. I hope कि नॉन इजी स्टूडेंट उनको भी आइडिया लग गया है किस तरह से अपनी चीजें बनानी है, और ठीक है चलिए ओवर करते हैं। Thanks and happy learning, मिलते हैं क्लासेस में। और जो वीकली शेड्यूल है तुम्हारा अपडेट हो जाएगा, ठीक है, दो घंटे तीन घंटे चार घंटे तक आपके शाम तक अपडेट हो जाएगा, ठीक है ना। अभी इसको प्रॉपर एक तरह से बनाऊंगा पूरा और बैठ के कि कौन वीकली में कौन कौन सी दिन पे क्लासेस आपकी होनी है। और मस्ट है इस वीक में जितने ज्यादा ऑफ ले सकते हो ऑफिस से, ट्राई टू टेक ऑफ, जिससे कि हम लोग ज्यादा से ज्यादा सेशन आपके करा सके। ओवर करते हैं। Thanks and happy learning.